Good morning everyone, welcome to civil services study. Happy Independence Day सभी को। सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। ये टेस्ट सीरीज़ अपनी RO/ARO के लिए चल रही है, प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर लगाते हैं आज का पहला टेस्ट। और ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन आ गया है ये पॉलिटी का। क्या राज्य के राज्यपाल राज्य के विधानमंडल के सत्र में रहने के दौरान अध्यादेश यानी ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं? एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है अनुच्छेद से लेकर। राज्य के राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति और भारत के राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो राज्य के राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 213 में और भारत के राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति अनुच्छेद 123 में। यहाँ आंसर क्या है? क्या राज्य के राज्यपाल राज्य के विधानमंडल के सत्र में रहने के दौरान अध्यादेश जारी कर सकते हैं? नहीं। ए है इसका, सी है इसका आंसर। देखिए, राज्य के विधानमंडल में, राज्य के विधानमंडल के सत्र में ना रहने पर ही राज्यपाल राष्ट्रपति या मंत्रिपरिषद की सलाह पर किसी आपातकालीन निर्णय की आवश्यकता पूर्ण करने हेतु अध्यादेश जारी कर सकते हैं तथा विधानमंडल के सत्र में आने के छः सप्ताह तक ही ऐसा अध्यादेश वैध रहेगा, बशर्ते कि विधानमंडल ने यानी राज्य के विधानमंडल ने तत्व संबंधी कोई कानून ना बना दिया हो। क्वेश्चन नंबर टू पर अजय निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का पद नहीं है? राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य होता है, मुख्यमंत्री सलाहकार समिति का अध्यक्ष होता है, उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार अध्यक्ष आयोग का अध्यक्ष होता है, अंतर्राज्यीय परिषद का सदस्य होता है। तो जहाँ जहाँ सदस्य है वो तो सही हो जाना चाहिए। राष्ट्रीय विकास परिषद का सदस्य होता है, अंतर्राज्यीय परिषद का सदस्य होता है, मुख्यमंत्री सलाहकार समिति का अध्यक्ष होता है, ये भी ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. देखिए, राज्य का मुख्यमंत्री राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नहीं होता है, तो कौन होता है फिर? राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है, एक समिति की सिफारिश पर की जाती है। उस समिति में कौन-कौन होता है? उस समिति में होता है राज्य का मुख्यमंत्री जो प्रमुख होता है, विधानसभा के अध्यक्ष होते हैं, राज्य के गृहमंत्री होते हैं, विधानसभा में विपक्ष का नेता शामिल होते हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग की बात करें तो राज्य का मानवाधिकार आयोग एक अलग से ही निकाय है, ठीक है। राज्य मानवाधिकार आयोग एक बहु सदस्य निकाय है जिसमें एक अध्यक्ष होता है और दो होते हैं सदस्य। जो अध्यक्ष होता है वो एक सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होना चाहिए। सदस्य की बात करें तो राज्य में एक उच्च न्यायालय के सेवारत या सेवानिवृत्त न्यायाधीश या जिला न्यायाधीश के रूप में कम से कम सात वर्ष के अनुभव के साथ जिला न्यायाधीश और कानून का ज्ञान रखने वाला व्यक्ति होना चाहिए या उसे मानव अधिकारों के संबंध में व्यवहारिक अनुभव हो। ठीक है, तो ये होता है। तीसरा प्रश्न है, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन किसके द्वारा स्थापित किया गया था? भारत सरकार, भारत के राष्ट्रपति, संसद के अधिनियम, संवैधानिक प्रावधान। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी तो है नहीं है सीवीसी, तो संवैधानिक प्रावधान को हटा दीजिए, संसद के अधिनियम को भी हटा दीजिए, भारत के राष्ट्रपति को भी हटा दीजिए, भारत सरकार इसका आंसर है बी। देखिए, भ्रष्टाचार निवारण समिति की सलाह पर, जिसकी अध्यक्षता श्री के संथानम ने की थी, सरकार ने सतर्कता के क्षेत्र में केंद्र सरकार की एजेंसियों को मार्गदर्शन और परामर्श देने के लिए वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में केंद्र सतर्कता आयोग यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की स्थापना की थी। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को वैधानिक दर्जा प्राप्त है और यह एक अलग संस्था है जो केवल संसद के प्रति उत्तरदायी है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के। यह अपनी रिपोर्ट किसको सौंपती है? भारत के राष्ट्रपति को सौंपती है। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं, RO/ARO की, यानी पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हिस्ट्री का। सुदर्शन झील की दूसरी बार मरम्मत किसके काल में हुई थी? रुद्रदामन के। देखिए सुदर्शन झील, सॉरी इसका उत्तर है स्कंदगुप्त। ठीक है, दूसरी बार मरम्मत पूछ रहा है। देखिए सुदर्शन झील का जो निर्माण है वो प्रथम मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र प्रांत के राज्यपाल पुष्यमित्र वैश्य ने पश्चिम भारत में सिंचाई की सुविधा के लिए करवाया था, जिसकी पहली बार मरम्मत शक शामन, शक शासक रुद्रदामन की थी। रुद्रदामन पहली बार। और प्रश्न में क्या पूछ रहा? दूसरी बार। तो दूसरी बार इसकी मरम्मत की थी गुप्त शासक स्कंदगुप्त ने। तो इसका आंसर ए है। पांचवा प्रश्न है, जीएसटी परिषद, जीएसटी काउंसिल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट है, जीएसटी काउंसिल से कौन सा करेक्ट होगा? जीएसटी काउंसिल एक संवैधानिक निकाय है, इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं। जीएसटी के विभिन्न दर स्लैब पर भी निर्णय लेती है। यह जीएसटी के विभिन्न दर स्लैब पर भी निर्णय लेती है जीएसटी काउंसिल।
जीएसटी काउंसिल क्या एक संवैधानिक निकाय है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? कोई आर्टिकल बना है इसका? बिल्कुल है। अध्यक्षता इसकी प्रधानमंत्री नहीं, वित्त मंत्री करते हैं, गलत है भी। जीएसटी काउंसिल जीएसटी के विभिन्न दर स्लैब पर भी निर्णय लेती है, तो तीसरा वाला करेक्ट है। तो जहाँ जहाँ दो है उसको हटा दीजिए, प्रश्न सीधे भी पूछा जा सकता है चार विकल्प देखकर, एक और तीन इसका आंसर है सी। देखिए जीएसटी परिषद या जीएसटी काउंसिल वस्तु एवं सेवा कर यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से संबंधित मुद्दों पर केंद्र और राज्य सरकार को सिफारिश करने के लिए एक संवैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आर्टिकल 279 ए में इसका प्रावधान है। इसकी अध्यक्षता करते हैं केंद्रीय वित्त मंत्री, न कि प्रधानमंत्री, तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। और जीएसटी काउंसिल जीएसटी के विभिन्न दर स्लैब पर भी निर्णय लेती है, तो तीसरा वाला करेक्ट है। तो थर्ड करेक्ट हो गया, फर्स्ट करेक्ट हो गया और सेकंड हो गया इनकरेक्ट। नंबर सिक्स पर आ जाइए, प्रश्न है ज्योग्राफी का, निम्नलिखित में से कौन भारत से होकर गुजरता है? यह है अपनी पृथ्वी, बीच से एक रेखा खींच दो, जीरो डिग्री, ऊपर का हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे का हो गया दक्षिणी गोलार्ध, यह हो गया उत्तरी ध्रुव, यह हो गया दक्षिणी ध्रुव, यहाँ एक और रेखा है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा, यहाँ उत्तरी गोलार्ध में एक और रेखा है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। यह है कर्क रेखा, यह है भूमध्य रेखा और यह है मकर रेखा। तो भारत कहाँ पर? भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, यहाँ कहीं पर है जिससे होकर गुजरती है कर्क रेखा, ठीक है, यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तो डी है इसका आंसर। ये तीनों की तीनों रेखाएँ इंपॉर्टेंट है, जिन जिन देशों से होकर गुजरती हैं उस पर भी एग्जाम में प्रश्न बने हैं। तो कर्क रेखा एक काल्पनिक रेखा की तरह है जो भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर पाई जाती है और यह मध्य भारत से होकर गुजरती है, भारत के मध्य से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत से होकर गुजरती है और मोटे तौर पर देश को बराबर भागों में विभाजित करती है। इंपॉर्टेंट है प्रश्न, कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से होकर गुजरती है और उसी क्रम में याद रखिएगा, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। बाकी जो ऑप्शन में थे दूसरे पॉइंट्स, जैसे कि मकर रेखा हो गई, मकर रेखा भूमध्य रेखा के साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में स्थित है। ये तीन महाद्वीप से होकर गुजरती है, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। जिन देशों से होकर गुजरती है वो कौन कौन से हैं? Argentina, Australia, Botswana, Brazil, Chile, Madagascar, Mozambique, दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया और पराग्वे। अफ्रीका एक ऐसा एकमात्र महाद्वीप है जिससे होकर तीनों अक्षांश रेखाएँ गुजरती हैं, यानी कर्क रेखा भी, मकर रेखा भी और भूमध्य रेखा भी। इस चीज़ को भी याद रखिएगा।
हिस्ट्री का प्रश्न है, इब्न बतूता के संदर्भ में कौन सा सही है? इब्न बतूता चीनी अन्वेषक और विद्वान था, गयासुद्दीन तुगलक के समय में भारत आया था। इब्न बतूता मोरक्को से आया था, चीन से नहीं, गलत है पहला स्टेटमेंट। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था, दोनों के दोनों इनकरेक्ट हो गए। सी है इसका आंसर, डी है इसका आंसर। देखिए इब्न बतूता वह चौदहवीं शताब्दी में मोरक्को अन्वेषक और विद्वान था, ना कि चीनी। चीनी कौन थे? इत्सिंग, ह्वेनसांग, संयुक्त वन। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था तेरह सौ तैंतीस में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, निम्नलिखित को सुमेलित कर दीजिए। नादिर शाह, अली वर्दी खां, फिरोज शाह तुगलक, बुरहानुल मुल्क। नादिर शाह है ईरान का शासक, अली वर्दी खां है अवध का सूबेदार, फिरोज शाह तुगलक, अली वर्दी खां बंगाल का नवाब, फिरोज शाह तुगलक दास विभाग की स्थापना और बुरहानुल मुल्क है अवध का सूबेदार। तो ए का हो गया फोर और बी का हो गया वन, सी का हो गया टू और डी का हो गया थ्री। देखिए नादिर शाह ईरान का शासक था, सत्रह सौ उनतालीस में उसने दिल्ली को बर्खास्त कर दिया और भारी मात्रा में धन लूट लिया। अली वर्दी खां सत्रह सौ चालीस से सत्रह सौ छप्पन तक बंगाल का नवाब था, वह मुर्शिद कुली खां के बाद सिंहासन पर बैठा। बुरहानुल मुल्क अवध का सूबेदार था, वह अवध प्रांत के राजनीतिक, वित्त और सैन्य मामलों का प्रबंधन करता है। फिरोज शाह तुगलक ने दासों के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी, ठीक है, जिसको कहा जाता है दीवान वदगान। क्वेश्चन नंबर नाइन, यह है ज्योग्राफी का प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा मानसून प्रत्यावर्तन की ऋतु का है? कौन सा समय मानसून प्रत्यावर्तन की ऋतु का है, यानी लौटता हुआ मानसून? फरवरी से मध्य जून, अक्टूबर से मध्य दिसंबर, दिसंबर से फरवरी, मध्य जून से सितंबर। इसका आंसर है अक्टूबर से मध्य दिसंबर। मानसून प्रत्यावर्तन यानी विड्रॉ मानसून। देखिए अक्टूबर नवंबर के महीने के दौरान दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाएँ जो है कमजोर हो जाती हैं और उत्तर भारत के आसमान के पीछे हटना शुरू कर देती हैं। मानसून के इस चरण को मानसून प्रत्यावर्तन के रूप में जाना जाता है। मानसून प्रत्यावर्तन का मौसम दक्षिण पश्चिमी मानसून की वापसी की शुरुआत के साथ शुरू होता है और जनवरी की शुरुआत तक रहता है। देखिए यह तीन महीने की लंबी प्रक्रिया है, जहां यह अक्टूबर में प्रायद्वीप से शुरू होती है और दिसंबर तक अंतिम दक्षिण पूर्वी सिरे से शुरू होती है। और दक्षिण पश्चिमी मानसून दिसंबर के मध्य में कोरोमंडल तट से हट जाता है। पंजाब में दक्षिण पश्चिमी मानसून सितंबर के दूसरे सप्ताह से वहां से हट जाता है। इस दौरान हवाएं जो है मुख्य रूप से वापस बंगाल की खाड़ी की ओर चलती हैं। इस प्रकार मानसून के पीछे हटने की अवधि के दौरान नमी से भरी हवाएं भूमि से समुद्र की ओर चलती हैं।
इकोनॉमी का प्रश्न है, दसवां प्रश्न है, एक बंद अर्थव्यवस्था यानी क्लोज्ड इकोनॉमी एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें पैसे की आपूर्ति पूरी तरह से नियंत्रित है, घाटे की वित्त व्यवस्था होती है, केवल निर्यात होता है, न निर्यात होता है ना आयात होता है। इंपॉर्टेंट है प्रश्न, इस बार का जो बीपीएससी हुआ था प्रारंभिक सिक्सटी नाइन बीपीएससी में पूछा गया था ये प्रश्न। तो क्लोज्ड इकोनॉमी है, ना आयात होगा ना निर्यात होगा, डी है इसका आंसर। देखिए, एक बंद अर्थव्यवस्था वह है जिसमें भारी अर्थव्यवस्थाओं के साथ कोई व्यापारिक गतिविधि नहीं होती है, इसलिए बंद अर्थव्यवस्था पूरी तरह से आत्मनिर्भर है, जिसका अर्थ है कि कोई भी आयात देश में नहीं आता और कोई भी निर्यात देश से बाहर नहीं जाता है। बंद अर्थव्यवस्था वह स्थिति है जिसमें कोई देश किसी दूसरे देश से वस्तुओं और सेवाओं का आयात व निर्यात नहीं करता। बंद अर्थव्यवस्था का मुख्य उद्देश्य अपने देश के निवासियों की आवश्यकताओं की पूर्ति करना होता है। पॉलिटी का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है? परिसीमन आयोग अनुच्छेद बयासी, डी है इसका आंसर। देखिए, परिसीमन आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बावन में अधिनियमित किया गया। वर्ष उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस दो हज़ार दो के अधिनियमों के आधार पर परिसीमन आयोग को चार बार वर्ष उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में, दो हज़ार दो में परिसीमन आयोग का गठन किया गया। परिसीमन आयोग प्रत्येक जनगणना के बाद संसद द्वारा परिसीमन अधिनियम लागू करने के बाद अनुच्छेद बयासी के तहत गठित एक स्वतंत्र निकाय है और इसके द्वारा दिए गए निर्णय को भारत के किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, न ही किसी स्टेट के जिला और सत्र न्यायालय में, न हाई कोर्ट में और न ही भारत के सर्वोच्च न्यायालय में। ठीक है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा, क्योंकि इसके द्वारा जो निर्णय दिए जाते हैं वो सर्वसम्मति से दिए जाते हैं, तो उसके बाद किसी कोर्ट में जाने की आवश्यकता ही नहीं है। बारहवां प्रश्न करंट अफेयर्स का है। हर साल चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है और वर्ष 2023 के विश्व कैंसर दिवस की theme close the care gap है। कौन सा सही है? दो फरवरी को मनाया जाता है विश्व मातृभूमि दिवस, चार फरवरी को मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो तेईस वाला जो फरवरी में होता है क्लोज द केयर गैप, यही थीम है इसकी, सी है इसका आंसर। देखिए, विश्व के लोगों को कैंसर के खिलाफ लड़ाई में एकजुट करने के लिए प्रतिवर्ष चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। यह एक वैश्विक कार्यक्रम है। विश्व कैंसर दिवस का उद्देश्य दुनिया भर में सरकारों और व्यक्तियों को इस बीमारी के खिलाफ कार्रवाई के लिए जागरूक बनाकर कैंसर से होने वाली मृत्यु को कम करना है।
तो कैंसर दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था, अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ की पहल है और इस दिवस की शुरुआत 4 फरवरी सन 2000 को पेरिस में world summit against cancer for new millennium के दौरान हुई थी। और वर्ष 2023 की थीम क्या है? Close the care gap. Question number thirteen है, राष्ट्रीय जाँच एजेंसी यानी एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। इसे राज्यों से विशेष अनुमति के बिना राज्यों में आतंकवाद से संबंधित अपराधों की जाँच करने का अधिकार है। ठीक है, राज्यों से विशेष अनुमति के बिना राज्यों में आतंकवाद से संबंधित अपराधों की जाँच करने का अधिकार है। इसका गठन राष्ट्रीय जाँच अधिनियम 2008 के तहत किया गया था और इसका वास्तविक नाम है हिंदी में राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण। कुछ सही है क्या इसमें एनआईए के बारे में? बिल्कुल, हेडक्वार्टर तो इसका नई दिल्ली में है, इसका वास्तविक नाम राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण है। ठीक है, सी वाला भी करेक्ट है, मतलब तीसरा भी करेक्ट है, दूसरा भी सही है। कोई विशेष अनुमति के बिना ही राज्य में आतंकवाद से संबंधित अपराधों की जाँच कर लेती है। चारों के चारों करेक्ट हैं, डी है वन टू थ्री फोर। तो एनआईए का जो वास्तविक नाम है वो है राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण, जिसे आमतौर पर राष्ट्रीय जाँच एजेंसी यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए के नाम से जाना जाता है। इसका गठन राष्ट्रीय जाँच एजेंसी अधिनियम 2008 के तहत किया गया। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है भारत की राजधानी नई दिल्ली में और इसकी शाखाएँ कहाँ कहाँ पर? आंध्र प्रदेश के हैदराबाद में, मतलब तेलंगाना के हैदराबाद में, असम के गुवाहाटी में, केरल के कोच्चि में, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, महाराष्ट्र के मुंबई, पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में, रायपुर में और जम्मू में। हिस्ट्री का प्रश्न आ गया है, समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? इंपॉर्टेंट है प्रश्न, बहुत पूछा गया ये। एसएससी में पूछा गया, स्टेट पीसीएस में पूछा गया, रेलवे में पूछा गया, बैंक्स के एग्जाम में पूछा गया। इसका उत्तर हरिसेन, ऑप्शन नंबर डी। तो ऐसे ही पूछा गया जैसे लिखा है। देखिए, समुद्रगुप्त जिसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है के दरबारी कवि कौन थे? हरिसेन थे, जिन्होंने इलाहाबाद प्रशस्ति या प्रयाग प्रशस्ति लिखी और अपने विजय अभियानों का विस्तृत विवरण दिया है। ज्योग्राफी का प्रश्न तीन स्टेटमेंट वाला इंपॉर्टेंट है, पीसीएस में ही पूछा गया था अल नीनो से इस बार प्रश्न। देखिए, अल नीनो समुद्र की सतह के औसत से ऊपर के तापमान को संदर्भित करता है, यानी समुद्र का टेम्परेचर बढ़ गया है। समय समय पर पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत क्षेत्र में विकसित होता है। अब दूसरा स्टेटमेंट ला नीना का है। ला नीना पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत क्षेत्र में समुद्र की सतह के तापमान के आवधिक शीतलन को संदर्भित करता है। और अल नीनो जो है ई एन एस ओ चक्र के गर्म चरण का प्रतिनिधित्व करता है। गर्म या ठंडा? शीतलन तो ये है, ला नीना, अल नीनो गर्म ही है, क्योंकि समुद्र का औसत टेम्परेचर को बढ़ा दे रहा है। करेक्ट है, करेक्ट है। ये शीतलन हो गया, ये भी सही है। तो इसको याद रखिएगा कौन ठंडा है कौन गर्म है। इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री डी। तो अल नीनो समुद्र की सतह के औसत के ऊपर के तापमान को संदर्भित करता है, जो समय समय पर पूर्व मध्य भूमध्य रेखीय प्रशांत क्षेत्र में विकसित होता है। तो पहला वाला करेक्ट है, तीसरा वाला भी करेक्ट है। अल नीनो दक्षिणी दोलन, ठीक है, चक्र के गर्म चरण का प्रतिनिधित्व करता है। और दूसरा वाला भी करेक्ट है क्योंकि ला नीना पूर्व मध्य विषुवतीय प्रशांत क्षेत्र में समुद्र की सतह के तापमान के आवधिक शीतलन को संदर्भित करता है। अगर अल नीनो अगर ठंडा चरण कर देता है यहाँ तो गलत हो जाता है स्टेटमेंट। तो ये पंद्रह प्रश्न थे, इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हैं नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। सब्सक्राइब रखेगा Civil Services Study चैनल को। धन्यवाद।